हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल Learning Electronics में आपका स्वागत है। इस लेक्चर में हम लोग थेवेनिन रेजिस्टेंस RTH फाइंड करने के दो मेथड्स पढ़ेंगे जब सर्किट में Dependent sources गिवन है। इससे पहले क्लासेस में मैंने आपको Thevenin Theorem पढ़ाया है, उसका Statement साथ में steps of solving network using Thevenin Theorem भी बताया था और उन स्टेप्स को फॉलो करते हुए एक न्यूमेरिकल भी सॉल्व करवाया था। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं या फिर चैनल प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि और अपडेटेड वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जब इलेक्ट्रिकल सर्किट में Dependent sources गिवन है उस कंडीशन में हम लोग को कुछ मेथड्स अप्लाई करने पड़ते हैं थेवेनिन रेजिस्टेंस RTH फाइंड करने के लिए। जो dc circuit होता है उस dc circuit में हो सकता है independent sources दिए हों या ना दिए हों, पर अगर Dependent sources दिए हैं तो Thevenin resistance RTH फाइंड करने के दो मेथड्स हैं। वो दोनों ही मेथड्स हम लोग इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे। पहला मेथड है find open circuit voltage VOC by conventional network analysis and then short the load terminals and find the short circuit current ISC through the short circuit terminals. इसका मतलब है सबसे पहले ओपन terminals के अक्रॉस हम लोग को open circuit voltage VOC find करना है बाय कन्वेंशनल नेटवर्क एनालिसिस। मतलब VOC फाइंड करने के लिए आप KVL, KCL, voltage divider rule, current divider rule या फिर मैश या नोडल एनालिसिस यूज कर सकते हैं। Open circuit voltage VOC find करने के बाद open circuit terminals को शॉर्ट कर देना है। शॉर्ट करने के बाद आपको short circuit current ISC find करना है। उसके बाद थेवेनिन रेजिस्टेंस फाइंड करना है। तो थेवेनिन रेजिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होगा? RTH is equal to VOC divided by ISC, means open circuit voltage VOC divided by short circuit current ISC। तो यहाँ पे ये जो VOC है ये थेवेनिन वोल्टेज VTH होगा। तो अगर आपको Thevenin equivalent circuit बनाना है तो इस VOC का और इस RTH का यूज करते हुए आप बना सकते हैं। तो इस मेथड को समझने के लिए हम लोग एक न्यूमेरिकल सॉल्व कर लेते हैं। गिवन क्वेश्चन है obtain Thevenin equivalent circuit across X and Y terminals. इस X and Y terminals के अक्रॉस हम लोग को Thevenin equivalent circuit बनाना है। तो इसके लिए हम लोग को thevenin voltage VTH और thevenin resistance RTH दोनों फाइंड करना पड़ेगा। तो सबसे पहला जो स्टेप है इस मेथड में open circuit voltage VOC find करना है, जो कि X एंड Y terminals के अक्रॉस में है। ये VOC voltage 3 ओम के अक्रॉस आएगा तो इस नोड पे open circuit voltage VOC exist करेगा, और क्योंकि ये वाले नोड और इस नोड के बीच में कोई भी ड्रॉप नहीं है इसीलिए यहाँ पर भी VOC voltage एग्जिस्ट करेगा। ठीक है, अब 3 ओम के थ्रू एक करंट एज्यूम कर लेते हैं IX।
ठीक है, और इस नोड को नाम दे देते हैं वन। अब नोड वन पे केसीएल लगा लेते हैं। बाय केसीएल हम लोग जानते हैं कि sum of incoming currents is equal to sum of outgoing currents होता है। तो यहाँ पे इनकमिंग करंट क्या है, आई जीरो है, और दूसरा इनकमिंग करंट क्या है, थ्री आई जीरो। ये थ्री आई जीरो जो है डिपेंडेंट करंट सोर्स है और सिक्स ओम में जो करंट आई जीरो फ्लो रहा है उसके ऊपर डिपेंडेंट है। तो I zero plus three I zero क्या हो जाएगा, आई एक्स हो जाएगा। अब ये आई एक्स किसके थ्रू फ्लो रहा है, थ्री ओम के अक्रॉस फ्लो रहा है और थ्री ओम में वोल्टेज क्या है, वी ओ सी। तो आई एक्स क्या हो जाएगा, वी ओ सी बाई थ्री हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से four I zero is equal to V O C by three मिल जाएगा। तो V O C is equal to क्या होगा, ट्वेल्व आई जीरो हो जाएगा। इसको हम लोग इक्वेशन नंबर वन मान लेते हैं। अब ये जो आई जीरो करंट है ये फ्लो हो रहा है सिक्स ओम में और इस नोड पे वोल्टेज क्या है, वी ओ सी। तो आई जीरो हम लोग सर्किट से निकाल सकते हैं, I zero is equal to twelve minus V O C divided by six हो जाएगा। अब इस आई जीरो को हम लोग इक्वेशन नंबर वन में पुट कर देते हैं। तो वी ओ सी क्या हो जाएगा, V A C is equal to twelve into twelve minus V O C divided by six हो जाएगा। V O C is equal to twenty four minus two V O C मिलेगा। तो यहाँ से three V O C is equal to twenty four मिल जाएगा हमको। तो वी ओ सी कितना आ जाएगा, एट वोल्ट आ जाएगा। ठीक है, अब क्योंकि ये open circuit voltage V O C जो है वी टी एच के बराबर होता है, तो थेवेनिन वोल्टेज वी टी एच जो होगा वो भी एट वोल्ट ही होगा। अब नेक्स्ट स्टेप है short circuit current find करना। तो ये जो terminals हैं एक्स एंड वाई terminals, इनको हम लोग शॉर्ट कर देते हैं इस तरह से। तो ये short circuit current यहाँ पे फ्लो होगा इस short circuit के थ्रू ISC. ठीक है, इस short circuit के अक्रॉस जो है ये थ्री ओम resistor आ रहा है, तो ये थ्री ओम resistor में कोई भी करंट फ्लो नहीं होगा, तो इसको हम लोग हटा सकते हैं क्योंकि current always follows the lowest resistance path. तो short circuit का जो रेजिस्टेंस होता है वो जीरो होता है, तो पूरा करंट जो है इसी के थ्रू फ्लो होगा, इसके थ्रू कोई भी करंट नहीं फ्लो होगा, इसलिए हम लोग इसको हटा सकते हैं इस तरह से। तो यहाँ पे हम लोग ISC ले रहे हैं, ये नोड वन था। अब देखिए ये वाला जो नोड है ये ग्राउंड नोड है, तो यहाँ पे ड्रॉप नहीं है, तो ये वाई नोड भी ग्राउंड नोड होगा, और क्योंकि ये X and Y terminal short हो गए हैं इसीलिए एक्स टर्मिनल भी ग्राउंड नोड होगा, और क्योंकि एक्स टर्मिनल ग्राउंड नोड है तो ये वन नोड भी ग्राउंड नोड हो जाएगा। तो यहाँ पे जीरो पोटेंशियल होगा। ठीक है, तो अगर हम लोग सर्किट से आई जीरो निकालते हैं यहाँ पे, तो आई जीरो क्या हो जाएगा, twelve minus zero divide by six हो जाएगा। तो यहाँ से ट्वेल्व बाई सिक्स मिलेगा, तो आई ज़ीरो हम लोग को मिलेगा टू एम्पियर। अब फिर से हम लोग केसीएल अप्लाई कर देते हैं नोड वन पे। बाय केसीएल क्या होता है, sum of incoming currents is equal to sum of outgoing currents. तो यहाँ पे I zero plus three I zero is equal to I S C होगा। तो यहाँ मिलेगा four I zero is equal to I S C. अब I zero is equal to two ampere मिला है, यहाँ पुट कर देते हैं तो हम लोग को I S C कितना मिल जाता है, four into two is equal to eight ampere मिल जाता है। तो short circuit current कितना मिलेगा, एट एम्पियर मिलेगा। ठीक है, अब अगर हम लोग आर टी एच निकालते हैं, आर टी एच क्या है फर्स्ट मेथड के according, open circuit voltage V O C divided by short circuit current I S C. तो यहाँ पे VOC भी एट वोल्ट मिला है और I S C eight ampere मिला है, तो हम लोग को आर टी एच जो है वन ओम मिलेगा, Thevenin resistance equal to one ohm मिलेगा। अब लास्ट स्टेप है थेवेनिन equivalent circuit बनाने का। वी टी एच हम लोग निकाल चुके हैं जो कि VOC के बराबर है, तो V T H is equal to क्या हो जाएगा, यहाँ पे एट वोल्ट हो जाएगा और आर टी एच कितना आया है वन ओम। तो ये थेवेनिन equivalent circuit है इस क्वेश्चन के लिए। नेक्स्ट मेथड देख लेते हैं। दूसरा मेथड है remove load resistance RL and apply a DC voltage Vdc at the open circuit load terminals, then deactivate other independent voltage or current source and find the current Idc from the load terminals due to Vdc. इसका मतलब ये है कि सबसे पहले हम लोग को लोड रेजिस्टेंस जो दिया हुआ है उसको रिमूव करना है, फिर open circuit terminals जो मिलेगा उसके अक्रॉस एक dc voltage अप्लाई करना है Vdc. Vdc अप्लाई करने के बाद जितने भी independent voltage या करंट सोर्सेज दिए हुए हैं सर्किट में उनको डीएक्टिवेट करना है। जैसे कि मैंने प्रीवियस लेक्चर में बताया था कि voltage source को short circuit से और करंट सोर्स को open circuit से रिप्लेस किया जाता है। उसके बाद हम लोग को dc voltage Vdc के कारण जो करंट सर्किट में फ्लो हो रहा है Idc, उसको निकालना पड़ेगा। जो थेवेनिन रेजिस्टेंस आरटीएच होगा वो होगा Vdc divided by Idc। तो इस मेथड में इस तरह से थेवेनिन रेजिस्टेंस हम लोग को निकालना है। तो इस मेथड को समझने के लिए क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। क्वेश्चन है find the equivalent resistance of the network given. तो यहाँ पे इस नेटवर्क के लिए हम लोग को इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना है, इसका मतलब हम लोग को थेवेनिन रेजिस्टेंस निकालना है। तो इन ओपन terminals के थ्रू देखते हुए हम लोग को इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना है जो थेवेनिन रेजिस्टेंस आरटीएच के बराबर होगा। तो इस मेथड में हम लोग सबसे पहले क्या करते हैं कि एक dc voltage जो है Vdc अप्लाई कर देते हैं इस ओपन terminals के अक्रॉस इस तरह से। तो इस Vdc के कारण Idc करंट फ्लो होगा सर्किट में।
ठीक है, तो इस मेथड में RTH क्या हो जाएगा, Vdc divided by IDC होगा। तो इस रेशियो को हम लोग को इस सर्किट डायग्राम से निकालना है। ठीक है, अब यहाँ पे दो लूप फॉर्मेशंस हो गए हैं, देख रहे हैं हम लोग, ये एक लूप है और ये एक लूप है। इसको लूप नंबर वन मान लेते हैं, इसको लूप नंबर टू मान लेते हैं। तो यहाँ पे I one current flow हो रहा है, एज्यूम कर लेते हैं यहाँ पे I two current flow हो रहा है। ठीक है, तो ये I two current जो है इस ब्रांच में भी फ्लो होगा, तो इस सर्किट डायग्राम से जो I two है वो IDC current है। अब सबसे पहले लूप वन में KVL लगा लेते हैं। लूप वन में KVL लगाएंगे तो हम लोग को क्या मिलेगा, फाइव VL से शुरू करते हैं। यहाँ पे एक Dependent voltage source दिया हुआ है जो कि थ्री ओम के अक्रॉस जो वोल्टेज है VL उसके ऊपर डिपेंडेंट है। तो इसके प्लस से शुरू करेंगे तो आ जाएगा प्लस VL, फिर minus two into I one, फिर उसके बाद minus three into I one, उसके बाद यहाँ पे वन ओम रेजिस्टेंस है जिसमें I one और आई टू दोनों करंट का इफेक्ट है, इसीलिए minus one into I one minus I two होगा। ये मैंने आपको जब मैश एनालिसिस पढ़ाया था तब बताया था कैसे इसका पोलैरिटी एज्यूम करना है आपको। ये हो जाएगा equal to zero. Bracket open करने के बाद इस टाइप का इक्वेशन आएगा। फिर उसके बाद five V L minus six I one minus I two is equal to zero मिलेगा हम लोग को। इसको इक्वेशन नंबर वन मान लेते हैं। यहाँ पे जो करंट फ्लो हो रहा था वो I one था, यहाँ जो करंट फ्लो हो रहा था वो आई टू था। तो ये जो वोल्टेज है वी एल, वी एल क्या हो जाएगा, थ्री इंटू आई वन हो जाएगा। ये हो गया इक्वेशन नंबर टू। अब इसको इक्वेशन नंबर वन में पुट कर दीजिए तो हम लोग को मिल जाएगा fifteen I one minus six I one plus I two is equal to zero मिल जाएगा। यहाँ से मिलेगा nine I one plus I two is equal to zero. इस इक्वेशन से मिलेगा I one is equal to minus of one by nine I two मिलेगा। ये हो गया हमारा इक्वेशन नंबर थ्री। अब हम लोग को इस लूप टू में KVL लगाना है, तो लूप टू में KVL लगाएंगे तो यहाँ से शुरू करते हैं Vdc से। तो Vdc minus one into I two minus five V L minus one into I two minus I one is equal to zero आ जाएगा। VL की जगह थ्री आई वन पुट कर देते हैं। अब put equation number two in above equation, ये इक्वेशन मिल जाएगा Vdc is equal to two I two plus fifteen I one minus I one. तो इसको सॉल्व करेंगे तो मिलेगा two I two plus fourteen I one is equal to V D C. अब इक्वेशन नंबर थ्री को पुट कर लेते हैं। Put equation number three in above equation, तो V D C is equal to क्या हो जाएगा, V D C is equal to two I two plus fourteen into minus of one by nine into I two हो जाएगा। तो यहाँ से हम लोग को मिलेगा V D C is equal to, इसको सॉल्व करेंगे तो V D C is equal to two I two minus fourteen by nine I two मिलेगा। तो यहाँ से हम लोग को मिलेगा four by nine I two. मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि जो आई टू करंट है वो डीसी करंट है, Vdc के करंट फ्लो हो रहा है क्योंकि, तो यहाँ पे डीसी करंट मैंने शो किया था और ये आई टू करंट जो है Idc के बराबर है। तो since I two is equal to Idc, Vdc is equal to क्या हो जाएगा, फोर बाय नाइन Idc हो जाएगा। तो यहाँ से Vdc divided by Idc कितना आएगा, फोर बाय नाइन आएगा और यही Rth के बराबर है। तो हम लोग का जो Rth आ रहा है, थेवेनिन रेजिस्टेंस Rth, वो कितना आ रहा है, फोर बाय नाइन ओम आ रहा है। तो हो फ्रेंड्स आपको methods of finding Thevenin resistance Rth समझ में आया होगा अगर dependent sources दिए हुए हैं तो। और भी दो न्यूमेरिकल्स मैंने Thevenin Theorem के ऊपर सॉल्व किए हैं, लेकिन इंग्लिश लैंग्वेज में उनको सॉल्व किया है। तो अगर आप वो वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप चैनल प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं उसको। Thank you very much for watching and please do subscribe my channel for more updates.